अब छत्तीसगढ़ में कन्वर्जन नहीं चलेगा।
स्वर्गीय दिलीप सिंह जूदेव जी ने राजा होते हुए भी लाखों लोगों का पैर अपने हाथ से धोकर उनको फिर से हिंदू धर्म में वापस लाए।
हमारे भोले भाले आदिवासी को भड़का करके दवाई के नाम से, सेवा के नाम से बहुत ज्यादा धर्मांतरण हो रहा है।
2024 चुनाव के रण से पहले धर्मांतरण का सियासी खेल शुरू हो गया है। बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की मंगलवार को छत्तीसगढ़ में एंट्री हुई। आते ही उनके बयान ने प्रदेश में हलचल मचा दी है।
अब छत्तीसगढ़ में भी बागेश्वर व्यासपीठ हनुमान जी की कृपा से यहाँ पर भी समूचे क्षेत्र में जितना कन्वर्जन हो रहा उसको रोका जाएगा। घर वापसी बहुतायत मात्रा में कराई जाएगी, राम राज्य आएगा।
इसके बाद सीएम विष्णुदेव साय भी धीरेन्द्र शास्त्री की कथा में उनसे भेंट करने पहुंचे और बीजेपी के दिग्गज दिलीप जूदेव को याद करते हुए घर वापसी पर बड़ा बयान दे दिया।
जशपुर सुरक्षित है, अन्यथा वहां पर एशिया महाद्वीप का सेकंड लार्जेस्ट चर्च है, जोरों से धर्मांतरण होता है। स्वर्गीय दिलीप सिंह जूदेव जी ने राजा होते हुए भी लाखों लोगों का पैर अपने हाथ से धोकर उनको फिर से हिंदू धर्म में वापस लाए, तब हम लोगों का जिला बचा है।
दोनों दिग्गजों के बयान आने के बाद इस आग में घी डालने का काम कांकेर सांसद के बयान ने कर दिया। तो इधर कांग्रेस ने पलटवार करते हुए कहा कि बीजेपी कोरी बयानबाजी करती है।
सुप्रीम कोर्ट ने तो केंद्र सरकार से को यह निर्देश दिया था कि धर्मांतरण देश की राष्ट्रीय समस्या है, तो इस पर कोई ठोस कानून क्यों नहीं बनाते हैं? भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार है, राज्य में भी सरकार है, तो धर्मांतरण पर ठोस कार्रवाई क्यों नहीं करते?
कांग्रेस के शासनकाल में सबसे ज्यादा धर्मांतरण के आरोप बीजेपी लगाती रही, तो रमन सरकार में सबसे ज्यादा चर्च का आरोप कांग्रेस मढ़ती रही। 2024 चुनाव के पहले बीजेपी का धर्मांतरण का मुद्दा उठाना गहरे मायने लेकर आया है। बस्तर और सरगुजा जैसे आदिवासी बेल्ट में यह मुद्दा गहरा असर डालेगा। लेकिन तमाम सियासत के बीच पंडित धीरेन्द्र शास्त्री घर वापसी पर एक और सलाह दे गए।
घर वापसी के बाद में जो समाज स्वीकार नहीं करता, ये सबसे बड़ी भूल है। देखो, सुबह का भूला शाम को घर आ जाए उसे भूला नहीं कहते। कोई बेटा, किसी माँ बाप का बेटा जब चला जाता है, वो वापस आ जाता है तो माता पिता उसी प्रकार स्वीकार कर लेते हैं जैसे बचपन में करते थे। उसी प्रकार प्रत्येक समाज को हमारी शिक्षा है और हमारी गुरु होने के नाते आज्ञा है, उन्हें उसी प्रकार से उनको स्वीकार करो। वो अपने हैं, अपने थे, अपने ही रहें। इसीलिए प्रत्येक समाज को पूर्ववत की तरह स्वीकार करना चाहिए।
कुल मिलाकर आदिवासी सीएम का प्रदेश में होना और आदिवासी मुद्दे का 2024 चुनाव से पहले उठना कई समीकरण लेकर आया है। अब देखना होगा कि जनता पर यह क्या असर डालता है। गौरव शुक्ला के साथ टिकेश वर्मा, बंसल न्यूज, रायपुर।
देश में भले ही राम राज्य अभी नहीं आया हो, लेकिन राजनीति और राजनेताओं के लिए राम राज्य आ गया है। तभी तो भय, भूख और भ्रष्टाचार पर सियासी बवाल काटने वाले नेता इन दिनों धर्म और धर्मांतरण से ज्यादा आगे बढ़ ही नहीं पा रहे हैं। छत्तीसगढ़ में तो धर्म का मामला इस कदर गरमाया है कि बाबा से लेकर विपक्ष तक और सत्ता पक्ष से लेकर नेता मंत्री तक सभी धर्म और धर्मांतरण पर सियासी तलवार खींचे हुए हैं। हिंदू हृदय सम्राट बनकर उभरे बागेश्वर बाबा इन दिनों रायपुर में हैं। रायपुर की जमीन पर कदम रखते उन्होंने धर्मांतरण के खिलाफ आवाज बुलंद करने की शपथ ली तो शाम ढलते ढलते मुख्यमंत्री साय बागेश्वर के मंच पर पहुंचकर धर्मांतरण के मुद्दे पर बड़ा बयान दे डाला। रही सही कसर पूरे दिन विपक्ष, सत्ता पक्ष के नेता, मंत्री और सांसदों ने पूरी कर दी। कुल मिलाकर लोकसभा चुनाव के पहले माहौल कुछ ऐसा बन रहा है मानो देश में धर्म से बड़ा कोई मुद्दा ही नहीं बच गया है। नमस्कार, आज का मुद्दा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आदित्य नामदेव। क्या धर्मांतरण की आड़ में लोकसभा चुनाव के पहले सभी राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने में लगी हुई हैं? धर्मांतरण रोकने के लिए सत्ता पक्ष के सुर केवल सियासी हवाबाजी है या फिर लोकसभा चुनाव के पहले हिंदुत्व की ज्वाला को सुलगाए रखने की कोशिश? चर्चा की हम शुरुआत करेंगे। हमारे साथ तीन बेहद खास मेहमान भी जुड़ेंगे, लेकिन उसके पहले मैं आपको कुछ सुनाना चाहता हूं। अमरजीत भगत पूर्व सरकार में कद्दावर मंत्री रहे हैं, क्या कुछ कहा धर्मांतरण को लेकर आपको सुनवाते हैं, फिर आपकी तारुफ हम हमारे जो मेहमान हैं उनसे करवाएंगे। जी
जितने भी धर्मांतरण हुए हैं या अन्य धर्म का उदय हुआ है, कहीं ना कहीं उसका मूल में हिंदू धर्म रहा है। तो क्या कारण है, आपने क्यों उस लोगों को सहेज के नहीं रखा? सभी लोगों को साथ लेकर के चलने की भावना रहती तो कौन दूसरे धर्म में जाते? आप लोगों के साथ पक्षपात करोगे, आप लोगों के साथ जुल्म और ज्यादती करोगे, तो उनकी भावना को तो ठेस लगना स्वाभाविक है ना।
सुना आपने क्या कुछ कहा अमरजीत भगत जी ने। उनका साफ तौर पर कहना हिंदू धर्म ही इसके लिए जिम्मेदार है कि आप उन लोगों को सहेज कर नहीं रख पाए। पता नहीं जब ये सब चीजें ध्यान आती है, सत्ता पक्ष में रहते हैं तो क्यों ध्यान नहीं आता, जब आप विपक्ष में रहते हैं तो आपके सुर बदल जाते हैं, सत्ता पक्ष में रहते हैं तो कुछ और ही बात आप करते हैं। चलिए खैर, ये तो राजनेताओं की कहानी है। मेरे साथ तीन बेहद खास मेहमान जुड़े हैं। सुरेंद्र वर्मा जी हैं, कांग्रेस के वरिष्ठ नेता प्रवक्ता, बहुत स्वागत करता हूं उनका। राजीव चक्रवर्ती साहब हैं, भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, बहुत वरिष्ठ नेता हैं, बहुत स्वागत करता हूं। अनिरुद्ध दुबे साहब हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, बहुत स्वागत करता हूं। सबसे पहले राजीव जी के पास चलता हूं। राजीव जी, कांग्रेस सरकार में थी तो भी आप लोग यही बात करते थे। मैं वही लग रहा था कि ऐसा लग ही नहीं रहा कि सत्ता में आप लोग आ गए, अब सत्ता में आए तो भी वही बात कर रहे हैं। अगर धर्मांतरण हो रहा है राजीव जी तो रोक क्यों नहीं पा रहे हैं आप लोग? और सबसे बड़ी बात है, कहाँ हो रहा है धर्मांतरण, कौन करवा रहा है, कम से कम बता तो दीजिए राजीव जी।
देखिए आदित्य जी, धर्मांतरण कोई आज की समस्या नहीं है, ये तो ब्रिटिश के समय से, और ये केवल भारतीय उपमहाद्वीप की बात नहीं है, तो अफ्रीका में भी है। जब अफ्रीकन लोगों को कहा गया कि आपकी समस्या, आप आंख बंद करिए और आपके हाथ में ये किताब दी गई है, धर्म की किताब, और जब उन्होंने आंख खोला तो देखा उनकी जंगल पहाड़ सब गायब हो गए। बोला ये पवित्र ग्रंथ आपके हाथ में है। ये कहानी सदियों पुरानी है। और क्यों विरोध होता है धर्मांतरण का विरोध? और ये आज की बात नहीं, वो सदियों पुरानी है। इसलिए विरोध होता है कि धर्मांतरण से बाद में कहा जाता है कि आप अपनी संस्कृति से जो हट जाइए, इस नए धर्म को अपनाइए, आप अपनी जड़ों को भूल जाइए, और बाद में धर्मांतरण से राष्ट्रांतरण होता है। जो दिलीप सिंह जूदेव जी ने कहा था कि अगर आप देख रहे हैं कि मणिपुर जल रहा है, इसके पीछे धर्मांतरण है। धर्मांतरण इस तरह कि आप इस, इस राष्ट्र से अलग हो जाइए, आपका धर्म अलग कहता है, आप वेटिकन को मानिए, आप पोप की, की सत्ता को मानिए। यह समस्या सदियों पुरानी है और इसके लिए हम लड़ रहे हैं, चाहे घर वापसी की बात हो या धर्म सभा की बात हो, विश्व हिंदू परिषद हो, राष्ट्रीय स्वयं संघ हो। ठीक है, रोटी कपड़ा मकान बुनियादी बातें हैं, लेकिन अपनी जड़ों से कटकर रहना और बाद में कहना कि हम इस राष्ट्र के नहीं है, हमारी संस्कृति अलग है, ये बहुत बड़ी विकराल समस्या है आदित्य जी। और ये कांग्रेस में पिछले पांच वर्षों में पाला पोसा गया है और इस समस्या को लेके हम बात करेंगे, आगे भी बात करेंगे। ये कोई आज की समस्या नहीं कि कल जादू की छड़ी से दूर हो जाए। और निश्चित रूप से हम उन ख्रिस्त बंधुओं का भी स्वागत करते हैं। हमारे अमीन साहब हैं, ख्रिस्त बंधु हैं, हमने लगातार जो विधायक दिए जाते विधानसभा में उनको दिया, प्रतिनिधित्व दिया, कोई वर्ग संघर्ष की बात नहीं है। लेकिन Congress party, Pope John Paul जब आए थे भारत में, मुझे याद है दो हज़ार ग्यारह में, तो उन्होंने कहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा धर्मांतरण होना चाहिए और उस समय के जो आज जो तत्कालीन कांग्रेस की लीडरशिप के लोग हैं वो साथ में खड़े हुए थे। तो ये दुख की बात है कि राज्य पोषित अगर धर्मांतरण होता है तो बहुत दर्द होता है, बहुत दुख होता है और हमको अपनी संस्कृति खोने का डर है। अमरजीत भगत जी कहते हैं, इतने वरिष्ठ मंत्री और राजनेता होने के बाद, कि हिंदू धर्म की बुराई है। साहब, तो अफ्रीका में कौन सा हिंदू धर्म था, जहां पर दूसरे हो रहे वहां पर कौन सा हिंदू धर्म था? तो हिंदू धर्म और सनातन पे प्रहार ठीक है, उसमें जो कमियां उसे ठीक किया जाएगा, लेकिन धर्म के लिए किसी धर्म को गाली देना या उसकी आलोचना करना यह दुखद है।
ठीक राजीव जी, ठीक राजीव जी, छत्तीसगढ़ की जो भोली भाली जनता है ना राजीव जी, पंद्रह साल आपको दे चुकी है। पंद्रह साल में भी अगर वही सुर हैं जो 2000 से 2003 में थे और वही सुर अब हैं, तो पंद्रह साल बड़ा लंबा समय होता है। मैं आऊंगा आपका। सुरेंद्र जी, आप लोग के कार्यकाल में जो दूसरों को आप लोग नसीहत देते हैं कार्रवाई करने की, जो अभी बात आई, यही नसीहत बीजेपी देती थी आपको जब आप शासनकाल में थे।
कुल मिलाकर धर्मांतरण की आड़ में आप लोग केवल राजनीतिक रोटियां सेकते हैं, कार्रवाई करना नहीं चाहते। भारतीय जनता पार्टी वही बात करती है, आप विपक्ष में, आप भी वही बात कर रहे हैं। सुरेंद्र जी, उम्मीद किससे करे जनता? सुरेंद्र जी।
आदित्य जी, आपको याद होगा लगभग 11 महीने पहले देश के सर्वोच्च न्यायालय ने केंद्र की सरकार से ये कहा था कि देश में केवल 9 राज्य हैं जहां पर इसके खिलाफ कानून है और बाकी पूरे देश में ऐसा कोई कानून नहीं है। वर्तमान दौर में जो वर्तमान दौर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सबसे बड़ी त्रासदी है, इसके खिलाफ कठोर कानून बनाए। क्या किया केंद्र की सरकार ने? सरकार तो है, 10 साल होने को आए। तो भारतीय जनता पार्टी का यह राजनीतिक पाखंड है आदित्य जी, दो अलग अलग विषय हैं। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार मौलिक अधिकार है, लेकिन जबरिया धर्मांतरण जो है उसके खिलाफ छत्तीसगढ़ में अविभाजित Madhya Pradesh के समय से कानून है। जिस तरह से धार्मिक उन्नीस सौ अड़सठ में पहली बार Madhya Pradesh में कानून बना, उसके पहले पूरे देश की अगर चर्चा करें आदित्य जी, उड़ीसा पहला राज्य है जिसने धर्मांतरण के खिलाफ कानून बनाया और यह भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक पाखंड है। आपको याद होगा प्रताप सारंगी कौन है, जिस पर बजरंग दल के मुखिया रहते उन पर आरोप लगा ग्राहम स्टेन और उनके 11 साल और 7 साल के बच्चे के हत्या का, भीड़ के द्वारा लिंचिंग करके जो हत्या की गई थी, जला के मारा गया था, उसमें षड्यंत्रकारी के रूप में जो आरोपी बने थे। बाद में मामला क्या हुआ ये आपको भी पता है।
ठीक,
उस व्यक्ति को बालासोर से लड़ा के जिस प्रकार से गृह राज्य मंत्री बनाए, तो ये तो सरकार में है। छत्तीसगढ़ में भी मुख्यमंत्री जी का मैं अभी सुन रहा था आपके लोकप्रिय चैनल में, तो जनता ने कार्रवाई का अधिकार दिया है, कानून बनाने का अधिकार दिया है।
ठीक है,
ये लफाजी करके अपने दायित्वों से नहीं बच सकते। पूरी जिम्मेदारी से आपके चैनल में कह रहा हूं कि कांग्रेस के सरकार के रहते 2018 से 23 तक एक भी प्रमाणिक आरोप, एक भी एफआईआर जबरिया धर्मांतरण के हो तो बता दे।
ठीक है,
तो ये केवल ध्रुवीकरण के लालच में इस प्रकार से नफरत फैलाने के लिए मसीह भोज कौन आयोजित करता है?
ठीक है, ठीक है, मैं आऊंगा जी, ठीक,
15 साल में सबसे ज्यादा चर्च रमन राज में बने थे। 15 साल में इनके नेता मंत्री चंगाई सभा में भाग लेते थे, बड़े बड़े मैदानों में चंगाई सभा, तेल पानी देने का काम होता था। रामकुंड में, सरोना में इनके नेता मंत्री जाते थे प्रार्थना सभा में।
ठीक है,
तो ये बांटने और काटने का कुत्सित प्रयास नहीं चलेगा।
ठीक, जी जी,
संवैधानिक पद में रहे होने वाले इनके विधायक आए थे, टी राजा का क्या बयान आया? तो सरकार किसकी है? अब तो प्रदेश में और देश में भी सरकार इनकी है, इनका दायित्व है।
बिल्कुल बिल्कुल, ठीक ठीक। अनुज जी, ये त्रेता युग की शुरुआत, द्वापर युग की शुरुआत जैसी लाइनें मुझे रोज सुनने को मिल रही है। क्या त्रेता और द्वापर युग में भी धर्मांतरण होता था अनिरुद्ध जी? बाबा बागेश्वर बोल रहे हैं कि हम लोग त्रेता में प्रवेश कर गए हैं, द्वापर में जाना है, ये हो क्या रहा है? थोड़ा सा समझाने की कोशिश करेंगे अनिरुद्ध जी।
त्रेता युग को आदित्य जी ना आपने देखा है, ना मैंने देखा है, और ना ही मेरे दो अगल बगल जो दो साथी बैठे हैं उन्होंने देखा है। और मेरे ख्याल से जो है आज संसार में जो लोग भी हैं उनमें से किसी ने नहीं देखा है। केवल जो पढ़े या सुनते रहे वही बात होती है। रही बात जाने की, तो कैसे किसी पिछले युग में कोई जा सकता है आदित्य जी? नए की ही परिकल्पना होती है, वो तो अतीत है, वो तो किताबों में है, आप वापस उसमें कैसे जा सकते हैं? लेकिन जहां तक कि आज धर्मांतरण का विषय है आदित्य जी, तो मेरे भाई राजीव चक्रवर्ती जी ने जो कहा कि ये ब्रिटिश काल में होता रहा था, सारी चीजें हैं, तो ये बिल्कुल सत्य है। गांधी जी के गांधी जी की किताब है सत्य के प्रयोग, जिसकी मिसाल पूरे दुनिया में दी जाती है। तो सत्य के प्रयोग में भी कहीं पे एक जगह जिक्र होता है कि उस जमाने में भी धर्मांतरण के लिए कुछ लोग लगे रहते थे। फिर हम छत्तीसगढ़ की बात करें, हमारे यहाँ के जो पहले मुख्यमंत्री थे अजीत जोगी जी, निश्चित रूप से उनके पिता या दादा ने धर्मांतरण किया था, क्योंकि उनका जब जातिगत मामला आता था तो कहा जाता था कि वे आदिवासी हैं और कहीं पे कहा जाता था कि वो सतनामी हैं। और रही बात, मैं अपने मित्र जो है सुरेंद्र वर्मा जी की बात सुन रहा था, तो जो ग्राहम स्टेन्स जो एक पादरी थे ओडिशा में, गाड़ी के भीतर वहां पे वो ग्राहम स्टेन्स अपने दो बेटे फिलिप और तिमोथी के साथ सो रहे थे और गाड़ी में वहां पे आग, आग लगा दी गई। तो ऐसा जो है, ऐसी हिंसा, ऐसी हिंसा का जो रास्ता कोई धर्म नहीं कोई धर्म नहीं दिखाता और कहीं पे नहीं लिखा जा, जा सकता कि ये, और न सिखाया जाता है कि इस रास्ते पर जाना चाहिए। लेकिन बात जो है आदित्य जी जो आज हुई, तो जो एक चीज़ है यहाँ पे बस्तर का जिक्र है, मैं आखिरी में यही कहना चाहूँगा कि हम सुना करते थे कि सरगुजा बेल्ट, जो सरगुजा बेल्ट में वहाँ पे जो धर्मांतरण होता था और दिलीप सिंह जुदेव जी ऑपरेशन घर वापसी चलाया करते थे। लेकिन 2022 से जो हम बस्तर की बात जो है बहुत ज्यादा सुन रहे हैं धर्मांतरण की।
बिल्कुल
और आदित्य जी मैं आखिरी में ये कहना चाहूंगा, जब 2023 का शुरुआती जनवरी और फरवरी महीना था तब से मैं कहता था और कितने ही डिबेट में मैंने कहा कि 2023 के विधानसभा चुनाव में धर्मांतरण एक प्रमुख मुद्दा होगा, और आज मैं ये कह रहा हूं कि 2024 के चुनाव में भी धर्मांतरण एक प्रमुख मुद्दा होगा।
ठीक है राजीव जी, जशपुर, नारायणपुर, बस्तर और भी कई सारे हिस्से हैं जहां आरोप लगते रहे, वहां पर सबसे ज्यादा धर्मांतरण पिछली सरकार में हुआ है, हमने नज़ारा भी देखा है। कार्रवाई का आप लोग क्या आधार बनाएं? कोई नियम में बदलाव कर रहे हैं, कोई पुलिस को इंस्ट्रक्शन दिए, कर क्या रहे हैं आप लोग? थोड़ा सा सार्वजनिक रूप से जानकारी दे दीजिए राजीव जी।
आदित्य जी, इसमें एक तकनीकी पेच है। तकनीकी पेच पहला ये होता है कि जो धर्म परिवर्तन करता है वो अपने कहीं पे भी किसी रजिस्टर में यह नहीं लिखता कि मेरा धर्म क्या है। जो ट्राइबल है वो ट्राइबल ही लिखता है, उसको सुविधाएं चाहिए। तो इसीलिए कांग्रेस के मित्र लोग चीख चीख कर कहते हैं आपने पंद्रह साल में क्या किया। ये तकनीकी बात है। लेकिन जहां तक धर्म की बात है, कर्म की बात है, तो हम लगातार विश्व हिंदू परिषद के साथ मिलकर, संघ के साथ मिलकर प्रयास कर रहे हैं कि इस प्रकार से जो प्रलोभन में धमकी के द्वारा, हालांकि कानून भी उसमें कोई, आप जानते हैं देश में हजारों कानून है, कानूनन रूप से हम इसका हल नहीं कर सकते। लेकिन जो बात पूर्व खाद्य मंत्री अमरजीत भगत जी ने बोली है कि अस्पृश्यता का नाश हो, तो आप देखिए मोदी जी ने सबके हाथ में झाड़ू पकड़ा दी, हर कोई हर कार्य करने के लिए मिलकर हम झाड़ू लगाते हैं, वो अस्पृश्यता की बात खत्म हो जाती है। सारे लोग मिलकर मंदिरों की साफ सफाई कर रहे हैं, सारे लोग मिलकर जो संघ की, की कार्य होती है कि साथ बैठकर भोजन करें, टिफिन टिफिन लाते हैं, एक दूसरे का टिफिन खाते हैं। तो ये बातें धीरे धीरे समाप्त हो रही है। और जो जड़ है कि गरीबी, जब गरीबी का उन्मूलन होगा तो देखिए चाहे नक्सलवाद हो या धर्मांतरण हो, उसका जड़ है गरीबी। और गरीबी का जब शमन होगा तो चीज़ें धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। हाँ, दुख इस बात का होता है कि कांग्रेस पार्टी जब जब सत्ता पर आती, चाहे केंद्र की सत्ता पे और राज्य की, तो उनका छुपा हुआ एजेंडा रहता है, वो धर्मांतरण को इग्नोर करती है, आंख बंद करके रखती है और धर्मांतरण चलते रहता है।
ठीक ठीक। राजीव जी, विधानसभा का एक डेटा है, अनिरुद्ध जी अगर मैं गलत हूँगा तो करेक्ट करेंगे। भूपेश बघेल जी ने सार्वजनिक किया था कि आपके पंद्रह साल में जितना ज़्यादा चर्च का निर्माण हुआ है, ये एक नज़ीर थी कि इतने चर्च का निर्माण सिर्फ आपके शासनकाल में हुआ है, कांग्रेस शासनकाल में नहीं हुआ। दूसरी चीज़, दबी जुबान से बात भी आती थी कि आप लोगों को भी पता था कि धर्मांतरण हो रहा है, लेकिन सरकार आपकी थी तो आप कुछ कर नहीं पाए। सच्चाई है राजीव जी इसमें?
नहीं, सच्चाई और उसकी बात नहीं, मैं क्या कह रहा हूं कि ये एक समस्या है और इसमें जो कानूनी और तकनीकी पक्ष है, नहीं नहीं नहीं, कोई नहीं नहीं, कोई सो नहीं रहा था।
नहीं तो चर्च का निर्माण हो रहा था तो क्या सो रहे थे आप लोग?
हम तो चर्च को तोड़ते थे तब कांग्रेस के लोग कहते थे कि धर्म के ऊपर आक्रमण हो रहा है।
अनुज जी, अनुज जी ये डेटा सही है कि नहीं जो मैं बोल रहा हूं आपको?
भाई कचना, भाई कचना में धर्मांतरण हुआ था, मैं खुद नामजद था, मैं मैं जेल की यात्रा कर चुका हूं।
मैं करेक्ट करवा देता हूं। अनुज, अनुज आप जी ठीक है। अनुज जी, ये जो डेटा जो विधानसभा में रखा गया था ये सही था गलत था? जी
नहीं नहीं, देखिए ये तकनीकी बात है,
देखिए क्या है कि देखिए देखिए आदित्य जी, वहां पे विधानसभा में जो डेटा रखा गया, देखिए क्या है कि एकदम बिल्कुल हंड्रेड परसेंट डेटा की बात तो दावे से नहीं कही जा सकती, लेकिन यह है कि जहां तक के है अगर कहीं इतने दावे से अगर कहीं रखा गया विधानसभा में तो उसके पीछे कोई ना कोई बात तो बात तो थी।
राजीव जी एक मिनट जी जी, इन्होंने विरोध क्यों नहीं किया अगर गलत था तो?
और रही बात है कि धर्मांतरण की, धर्मांतरण तो उस समय सरगुजा में भी हो रहा था और बस्तर में भी हो रहा था। एक ही रात में ऐसी कोई आग नहीं जल जाती, कोई विस्फोट नहीं हो जाता जो 2022 और 2023 में हुआ, तो ये मतलब लंबे समय से चलते रहा।
बिल्कुल
और अगर कहीं इस पे जो है लगाम कसने की कोशिश होनी थी तो पहले हो जाती।
ठीक है। सुरेंद्र जी, आप लोगों ने क्या किया है, किससे बढ़ावा दिया, इस पर नहीं जाएंगे, नहीं तो बहुत सारे ऐसा लगेगा निशाना साधा जा रहा है कांग्रेस पर। क्या आप इस बात से इनकार कर सकते हैं सुरेंद्र साहब की जो छत्तीसगढ़ के इतिहास में कभी नहीं हुआ, आपके कार्यकाल में हुआ? कवर्धा, नारायणपुर, बीरनपुर इसके उदाहरण है। सीएम साहब बोलते थे उस समय बघेल साहब की धर्म धर्मांतरण ही बीजेपी का मुख्य अधिक, माफ कीजिएगा, हथियार है। क्यों नहीं कुचल पाए आप लोग हथियार को? पांच साल तो मिला था आपको भी।
भाजपा के षड्यंत्र का इससे बड़ा प्रमाण कुछ नहीं हो सकता आदित्य जी। आज डबल इंजन की इनकी तथाकथित सरकार है, ये कह भी रहे हैं कि यह सबसे बड़ी समस्या है, समाधान कैसे निकलेगा? बयानबाजी से। जिस तरह से ये केवल और केवल सियासी लाभ के लिए, इनको तो सुप्रीम कोर्ट तक ने कह दिया केंद्र की सरकार को आप ठोस कानून लाए, सख्त कानून लाए, और आज यहाँ के मुख्यमंत्री कहते हैं कि ये समस्या है। समस्या कहने से ये इनकी मंशा जो है मूल रूप से केवल ये बांटने और काटने की जो इनकी राजनीति है, जो षड्यंत्र है, उसी को बढ़ावा देना चाहते हैं।
वो आपने किया, कभी नहीं किया बांटने और काटने का।
सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, इकतीस अगस्त को, अरे ऐसे बात नहीं होगी राजू भाई, अपने समय में बोलिएगा।
सनातन को गाली कांग्रेस पार्टी देती है।
इकतीस अगस्त 2019 को सुप्रीम कोर्ट के छह साल के निगरानी के बाद में असम में एनआरसी लिस्ट जारी की गई। क्या हुआ उसमें? उसमें जो मुस्लिम बताए गए उससे ज्यादा हिंदुओं की संख्या 19 लाख से ज्यादा लोग छूटे थे, जिसमें फौजी, अरे आपकी मंशा को यह प्रमाणित करता है, आप केवल नफरत फैलाना चाहते हैं।
अरे विषय क्या है, आप किस विषय में बात कर रहे हैं? अरे विषय धर्मांतरण है, आप एनआरसी की बात कर रहे हैं, एनआरसी पे आप
सुनिए सुनिए, ऐसे बात नहीं होगी
राजीव जी,
निपट गए।
आदित्य जी, ऐसे बात नहीं
राजीव राजीव मैं समय दूंगा जी।
मैं समय दूंगा राजीव पर्याप्त। जी जी कंप्लीट करिए जी।
देखिए देखिए धीरेन्द्र शास्त्री जी से जो बयान दिलवाए गए, जो कालीचरण आके यहाँ नफरत फैलाए गए, वो वो तो संवैधानिक पद पर नहीं है। प्रदेश के मुखिया मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कानून क्यों नहीं बनाते? तो इनकी मंशा समाधान में नहीं है, समाधान में नहीं है, समाधान में बिल्कुल नहीं है।
कानून बना हुआ है,
ये केवल नफरत फैलाना चाहते हैं।
समाधान तो काम कर रहे हैं, गांव-गांव जा रहे हैं, धर्म परिवर्तन चल रहा है।
ये जाने वाले यही है, मसीह भोज आयोजित करने वाले यही है। पन्नालाल के साथ में पंद्रह साल रमन सिंह बैठ के मसीह भोज किए, ये प्रार्थना सभा में जाने वाले यही है, चंगाई सभा को संरक्षण देने वाले यही है।
अब तो क्या हो गया? अरे हम तो विधायक भी बनाए हैं, दंग, दंगे की चोट पर कहते हैं।
लेकिन ये केवल ये कानून, ये ये समाधान चाहते ही नहीं, ये तो सुलगा के अपनी सियासी रोटी सेकना चाहते हैं।
ठीक है ठीक है जी जी। अनुज साहब, छत्तीसगढ़ में अचानक से धर्मांतरण के मुद्दे पर राजनीति गरमाई हुई है, इसका आशय आप केवल लोकसभा चुनाव से देख रहे हैं? जो माहौल बना है राममय हिंदुत्व का माहौल, उसकी वजह से है, क्या सोचते हैं आप?
देखिए क्या है, धर्मांतरण की बात तो जो है बहुत पहले से होती रही, मैं पहले भी कह चुका हूं। और दिलीप सिंह जूदेव जो छत्तीसगढ़ में क्या Madhya Pradesh के समय में ही इतने बड़े जो नेता बन गए थे और उनको अर्जुन सिंह जी जैसे जो है शख्सियत, मतलब उस समय मुख्यमंत्री थे अर्जुन सिंह जी, उनके सामने जो उतारा गया था तो कहीं ना कहीं उस समय जो है धर्मांतरण ही बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि धर्मांतरण के मुद्दे पे बहुत काम किया उन्होंने, ऑपरेशन घर वापसी। लेकिन मैं यही कहूंगा कि बात सरगुजा तक थी, अब ये बात बस्तर की तरफ से होने लगी, बल्कि अब सरगुजा की तरफ से कोई धर्मांतरण की आवाज नहीं आ रही है, बात बस्तर की तरफ से आ रही है आदित्य जी।
सर
और जहां तक मैं समझ पा रहा हूं, देखिए राजनीति में लाभ या हानि की बात पर मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन जो बस्तर जहां से नक्सलवाद मुक्त हो ही नहीं पा रहा है, तो इस विधानसभा चुनाव में प्रमुख मुद्दा नक्सलवाद नहीं था, इस विधानसभा चुनाव का अहम मुद्दा था धर्मांतरण और प्रधानमंत्री आवास योजना, जिसकी जो है जो लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो पाई।
धर्मांतरण,
और मैं आदित्य जी फिर कहूंगा, बात जो है आपने हिंदुत्व का, का भी आप, आपने जिक्र किया, तो बात जो है हिंदुत्व का जो है कोई मुद्दा बस्तर में उतना असर नहीं करता, वहां एक अलग सोच है, लेकिन बात यही है कुल मिलाकर धर्मांतरण अब भी असरकारी मुद्दा होगा।
ठीक ठीक हम्म ठीक है। राजीव जी, धर्मांतरण को लेकर आपकी पार्टी कार्रवाई करने के मूड में है कि जागरूकता के पक्ष में? कैसे आगे बढ़ेंगे आप? धर्मांतरण का मुद्दा सियासत का मुद्दा तो है राजीव जी, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, पर यह मुद्दा बहुत संवेदनशील भी है। एक दांव भी उल्टा पड़ा ना राजीव जी तो समझ लीजिए क्या होगा। देश में ऐसे कई उदाहरण हैं, मैं नाम नहीं बताना चाहता। आपकी रणनीति क्या है भारतीय जनता पार्टी सरकार की, जरूर बताएंगे जी।
देखिए, जो बस्तर में पिछले पांच वर्षों में जो सुलग रहा था, वहां पर डीलिस्टिंग की बात हो रही थी, निश्चित रूप से संवेदनशील मुद्दा है। हम चाहते हैं कि धर्मांतरण रुके, उसके लिए जो कानून बनाया गया है उसे जमीनी स्तर पर अमल अमली जामा पहनाया जाए। और जो धर्मांतरित लोग होते हैं, मैंने कहा ना, गरीबी का शमन, अच्छे अस्पताल होंगे, अच्छे शिक्षा संस्थान होंगे, उस ओर हमारी सरकार काम कर रही है। निश्चित रूप से हम कानून कानून का भी सहारा लेंगे और उस बात का भी सहारा लेंगे कि जिस प्रकार से गरीबों को बहलाया फुसलाया जाता है, हम नहीं होने देंगे। और दूसरी बात, जो दोनों धर्मों का फायदा लेते हैं, वो नहीं होने देंगे कि हम आरक्षित वर्ग का भी फायदा ले लेंगे, हम मिशनरीज के स्कूल में पढ़ेंगे, लेकिन हम किसी वर्ग के खिलाफ नहीं है।
ठीक है, ठीक है,
प्रबोध मिंज जी उस वर्ग से आते हैं, हम उनका सम्मान करते हैं, हमने उनको विधायक बनाया।
छोटा सा जवाब देंगे। जी जी जी,
तो कांग्रेस के लोग ये फैलाते हैं कि देखिए भाजपा गई, डर के रही है, इस्लाम खतरे में है, ईसाइयत खतरे में, कोई खतरे में नहीं है, खतरे में धर्मांतरण है।
ठीक है, ठीक है सुरेंद्र जी, ठीक सुरेंद्र जी, आप भी बोल रहे हैं कार्रवाई करने के लिए, कहीं राम वाला दांव कांग्रेस पार्टी को उल्टा पड़ने का असर तो नहीं? क्योंकि अमूमन ये होता नहीं है यार। सुरेंद्र जी, आप भी राजनीति काफी समय से देख रहे हैं, किसी विषय पर सत्ता पक्ष और दोनों के विपक्ष के भी बोल एक ही हो, वो भी कह रहे हैं कार्रवाई करना चाहिए, आप भी कह रहे हैं कार्रवाई करना चाहिए। सुरेंद्र जी।
आदित्य जी, अंतर है मूल रूप से भाजपा और कांग्रेस में। कांग्रेस की सरकार ने राम काज किया, राम वन गमन पथ से लेके कौशल्या मंदिर तक गाय गोबर हर चीज का जो व्यवस्था जो है वो कांग्रेस की सरकार ने बनाई, लेकिन उस पर हमने सियासत नहीं किया। अभी राजीव जी कह रहे थे डीलिस्टिंग की बात, कौन कानून बनाएगा? डीलिस्टिंग के संदर्भ में केंद्र में 10 साल से इनकी सरकार है, सोए हैं क्या?
हम्म
केवल ये सियासी लाभ के लिए ऐसे डीलिस्टिंग की बात करेंगे? ये बताएं कब कानून लाएंगे?
ठीक, छोटा सा जवाब जी जी
हमने तो देवगुड़ी, घोटुल आदिवासी क्षेत्रों में हमने तो संरक्षण किया धर्म का, उनके जो आदिवासी जो वो प्रकृति पूजक है, पितृदेव को मानते हैं, उनके लिए देवगुड़ी की व्यवस्था की।
जी, ठीक है जी।
और जिस प्रकार से सुन लीजिए,
और दौड़ा दौड़ा कर पीटा
राजीव जी बीच में नहीं, राजीव
ये
बीजापुर में।
जी, राजीव जी बीच में नहीं, प्लीज जी, ठीक है,
भाजपा का राजनीतिक पाखंड है, ये केवल राजनीति
पाखंड होता तो
राजीव
करते हैं, कानून क्यों नहीं
आदिवासियों को नहीं
जी बीच में नहीं, प्लीज
बना रहे?
पीटते
प्लीज प्लीज प्लीज,
क्यों कानून नहीं बना रहे?
दौड़ा दौड़ा कर, शव दफनाने का अधिकार नहीं दिया,
ठीक है, ठीक है राजीव जी,
जनता ने कानून बनाने का अधिकार दिया,
शव जलाने नहीं दिया
ठीक है
कार्रवाई करिए,
आदिवासियों को आपकी सरकार ने।
अनुज जी, ठीक ठीक।
नैतिक साहस है तो।
आखिरी सवाल अनुज जी, धर्म के मुद्दे पर हमने विधायक बनते तो देख लिया विधानसभा में, नाम नहीं लेना चाहूंगा मैं, क्या लगता है कि लोकसभा में इस एजेंडे को सेट करके अपने तीन चार सांसदों को सेट करने की तैयारी में भारतीय जनता पार्टी विधानसभा में उदाहरण आप सबके सामने है, कवर्धा, साजा, नारायणपुर। जी अनुज जी,
मैं सांसदों को सेट करने वाली बात में तो नहीं जाना चाहूंगा आदित्य जी, लेकिन यह है कि दो जो है मैं फिर कहूंगा सरगुजा और बस्तर में जो है धर्मांतरण का मुद्दा बहुत जोरों पर काम करेगा और कुल मिला के धर्मगुरु की तरफ से भी ये आवाज आ रही है धर्मांतरण की।
ठीक ठीक,
तो जहां तक कि और भी पहले भी तो धर्मगुरु आते थे, लेकिन धर्मांतरण पर अब जो ज्यादा जोर दे रहा है और यहाँ पे और खास करके अमरजीत भगत जी ने कहा कि मूल में हिंदू धर्म एक लाइन जो कही, उस आशय को तो मैं समझ नहीं पाया आदित्य जी, लेकिन जहां तक कि फिर मैं यही कहूंगा कि इस लोकसभा चुनाव का बहुत बड़ा मुद्दा रहेगा धर्मांतरण।
विशेष जी जी, ठीक है, सुरेंद्र जी से बाद में समझिएगा। जी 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 ठीक है। तो देखिए, बस्तर में धर्मांतरण की आग निश्चित तौर पर जली, सरगुजा में भी लगता है धर्मांतरण का मामला गरमाएगा। कुल मिलाकर देखिए आदिवासी सीटें बहुत महत्वपूर्ण है। बस्तर की लोकसभा सीट पिछली बार भारतीय जनता पार्टी हारी थी, याद करिए आप, दीपक बैज जीते थे वहां से, और बस्तर में इस बार फिर से अगर धर्मांतरण की आग जली तो निश्चित तौर पर इसका सीधा फायदा अगर किसी का होगा तो भारतीय जनता पार्टी को। लेकिन उम्मीद यही है कि राजनीति से इतर हटके ऐसे मामलों पर कार्रवाई होनी चाहिए। जो गलत है उसको गलत बोलना सीखिए और जो गलत है उस पर कार्रवाई अगर होगी तो ऐसे मामलों पर निश्चित तौर पर रोक लग पाएगी। आप सभी हमारे साथ जुड़े, आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आज का मुद्दा में फिलहाल इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए बंसल न्यूज के साथ। नमस्कार।